Dhananjay Giri जी, कुछ गलत तो नहीं कहा था ना mallikarjun kharge ने? बहुत स्पष्ट बात उन्होंने कही, भाई जितना बजट हो उतनी ही घोषणाएं करें। अब इसमें भी इसको, इसका भी राजनीतिकरण करना, और खुद pm modi वो भी तो यही जिक्र कर चुके हैं ना, कई बार कर चुके हैं, कई मंचों से किया है। ये रेवड़ियां, ये चुनावी घोषणाएं हमारे देश की संस्कृति के लिए खतरनाक है।
पूजा जी देखिए, बिल्कुल आपने सही कहा कि भारत एक वेलफेयर स्टेट है। अब उसमें वेलफेयर में और फ्री बीच का वारफेयर में दोनों में फर्क है। जनता को फ्री फ्री के जगह फ्रीडम दिया जाए ताकि वो आगे बढ़ सके, अपना विकास कर सके। जिस तरह से प्रधानमंत्री जी फ्री स्टार्टअप, स्टैंड अप और जो जरूरी चीजें हैं, जैसे बहुत जरूरी है, जैसे इतने Congress के इतने साल पचपन साठ सालों के राज में महिलाओं को इज्जत घर नहीं मिला, हमने उनके लिए बारह करोड़ जो टॉयलेट बनाया, चार करोड़ घर दिया, तीन करोड़ गरीबों को घर दिया, बारह करोड़ किसान सम्मान निधि दे रहे हैं और पच्चीस करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकाल कर लिया है, ये उनके लिए उचित है। लेकिन जो जो कह रहे हैं, जिस तरह से राजीव जी ने भी व्याख्या की, बिल्कुल बिल्कुल व्याख्याओं से मैं उनको मान तो रखता हूँ कि बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। जनता को फ्रीडम दिया जाए, उनको स्टार्टअप दिया जाए, स्टैंड अप दिया जाए, उनको आगे बढ़ने के सुअवसर दिए जाए। लेकिन जो कल खड़गे जी कह रहे थे वो Congress की कलाई खोल रहे थे। Congress में आप देखिए खटाखट बाबा भी आए कि खटाखट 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 ऐसे भी आए तो उन खड़गे जी ने एक तरह से उनको चेतावनी दी है कि भाई कर्नाटक में दो लाख अड़तीस हजार करोड़ का रिसिप्ट पेमेंट है और पांच लाख साठ हजार करोड़ का डेप्थ हो गया है। आप तेलंगाना की बात करें तो दो लाख सोलह हजार करोड़ का रिसिप्ट पेमेंट है, छह लाख सत्तर हजार करोड़ का आप उन पर कर्जा हो गया है। हिमाचल में ना सैलरी दे पा रहे हैं, ना उसको भोजन दे पा रहे हैं, और टॉयलेट जाने पर भी नेचर कॉल पर रोक लगा रहे हैं, टॉयलेट सीट पर आप टैक्स लगा रहे हैं। तो ये जो जिस तरह से जो खड़गे जी ने महसूस किया है वो बिल्कुल उन्होंने Congress की कलाई खोल कर रख दी। कभी समय था कि राजीव गांधी को भी आत्मज्ञान हुआ था, उन्होंने कहा था एक रुपया चलता है, पचासी पैसा रास्ते में ही रह जाता है। और आज जो Congress जो कह रही है, Congress जिस जिस राजनीति पर चल रही है, क्या या तो Congress हो या केजरीवाल, केजरीवाल जी ने दिल्ली का कबाड़ा कर दिया है और Congress जिस राज्यों में गई उसका कबाड़ा करके रख दिया।
तो कर्ज में डूबा हुआ तो सिर्फ हिमाचल कर्नाटक नहीं है ना, बाकी राज्यों पर भी, हर राज्य कर्ज में है। आपके शासित, BJP शासित राज्य भी कर्ज में है। खुद महाराष्ट्र आठ लाख करोड़ के कर्ज के कर्ज में डूबा हुआ है।
मैं वही कर्ज किसके लिए लिया गया? अगर इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट के लिए लिया गया, पूजा
अगर, अगर यहां पर अगर mallikarjun kharge कह रहे हैं तो वो बात तो आपके लिए भी लागू होती है।
नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि इस असहमतियों का सम्मान लोकतंत्र है और लोकतंत्र में कोई भी अच्छी बात कह रहा है तो उसको आत्मसात सभी को करना चाहिए। लेकिन आप बताइए कि पैसा खर्च कहाँ हो रहा है? हमारी सरकार अगर वेलफेयर पर खर्च कर रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च कर रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर का ग्रोथ कर रही है, तो आने वाले समय में उससे ज्यादा पैसा आएगा।
तो दो करोड़ नौकरियां आपने दे दी, वादा तो आपने भी किया था, दो करोड़ नौकरियां हर साल आप देंगे, किसानों की आय आप दुगुनी करेंगे, और आप यहाँ फ्रीडम की बात कर रहे हैं।
ये प्लानिंग क्या आज
क्या इक्यासी करोड़ जनता को फ्री राशन देकर क्या आप उन्हें आत्मनिर्भर बना रहे हैं, फ्रीडम उन्हें दे रहे हैं इस बात की?
देखिए पूजा जी, माँ काशीपुराधीश्वरी माँ अन्नपूर्णा कृपा से आज 80 करोड़ लोगों को राशन मिल जाए। क्यों कोरोना काल में शुरू हुआ और भारत के पास अन्न का इतना भंडार है कि दिया जा रहा है। एक ऐसा भी समय था कि उसको सड़ा हुआ दिखा करके और पूरा एफसीआई में कार्टेल चलता था, उसको बेचा जाता था। जीडीपी विकास की दर अगर बात करें तो 5.1 परसेंट थी 2013 में, 8.15 है। प्रति व्यक्ति आज नब्बे हजार थी, आज दो लाख पच्चीस हजार है। विदेशी मुद्रा भंडार अगर उसकी बात करें तो सबसे ज्यादा सात सौ टू, सात सौ दो, सेवन जीरो टू point million dollar.
फिर भी आज मजबूरी हमारे देश की है कि इक्यासी करोड़ इक्यासी करोड़ लोगों को हमें राशन देना पड़ रहा है। आज वो इस लायक भी नहीं है कि वो दो वक्त की रोटी जुटा सके।
ये कोई मजबूरी नहीं है कि आज अन्न का अन्न, आज अन्न का भरा हुआ ऐसा भंडार है, अब 12 करोड़ किसानों को सम्मान निधि दी जा रही है। जिस तरह से विज्ञान प्रौद्योगिकी पर 3 गुना खर्चा किया जा रहा है, हेल्थ पर 2.5 गुना खर्चा किया जा रहा है, तो आज देश दो, दो ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी थी Congress के 60 साल के राज में, आज 4 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हो गई। हम दूसरी दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनने का दाम कितनी मादा रखते हैं। जिस ढंग से देश का विकास किया जा रहा है, शिक्षा पर बजट हमारा 2.5 गुना बढ़ गया है। तो जिस तरह से हम लोग लगातार वृद्धि किए जा रहे हैं, भारत लगातार उछल कुलाचे भरती हुई अर्थव्यवस्था है। और Congress की जो, जो नीतियां हैं, जिसमें अगर खटाखट की आप बात करें तो ये खटाखट पर सबसे बड़ा सवाल है। और जो, जो यहाँ पर फ्री रेवड़ी के नाम पर दिल्ली का जो कबाड़ा किया गया, आप जमुना को देख लें या दिल्ली की सड़कों को देख लें या पॉल्यूशन को देख लें, यहाँ तो सब कुछ दूसरे पर आरोप लगा देना है।
तो आपकी पार्टी कैसे लगे धनंजय जी?
यहाँ आरोप लगाने,
फ्री की रेवड़ियां तो आप भी बांट रहे हैं ना।
मैं वही कह रहा हूं कि बिल
महिला सम्मान निधि, यहाँ लाडकी बहन योजना, क्या ये फ्री की योजना नहीं है? क्या ये रेवड़ी नहीं है फिर?
देखिए, जरूरतमंद को देना ये वेलफेयर स्टेट की परिकल्पना है और उसको लालच देना ये फ्री रेवड़ी है। दोनों में बेसिक डिफरेंस को समझना होगा कि जरूरत क्या है। आम अंतर समाज के अंतिम पायदान पर खड़े हुए आदमी की जरूरत क्या है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास। विकास की दौड़ में जो पीछे छूटा हुआ है उसको कैसे लेकर के आना है, समाज को कैसे संबल देना है, समाज को कैसे मजबूत बनाना है, ये वेलफेयर स्टेट की परिकल्पना है। लेकिन आप कहेंगे कि नहीं सबको दे देंगे और ऐसे वादे करेंगे जो कि बजट से बाहर हो, जिसकी कोई बजट का भी सिर पैर का हो।
तो किसान सम्मान निधि सभी किसानों को दी जा रही है ना।
खड़गे जी भी हुआ है।
किसान सम्मान निधि, लाडकी बहन योजना आपने मध्य प्रदेश में शुरू की, महाराष्ट्र में आप कर रहे हैं, तो सभी महिलाओं को मिल रही है ना, यहाँ तो कोई कैटेगराइज नहीं किया गया।
देखिए, किसान सम्मान निधि तो स्पेशली किसान को मिल रहा है और किसान ही इस देश का अन्नदाता है।
हाँ
लाल बहादुर शास्त्री ने कहा था कि हम एक टाइम भूखा रख लेंगे, लेकिन
वाह, ये सही है। एमएसपी पर गारंटी जो मांग रहा है किसान वो उन्हें नहीं देंगे, किसान सम्मान निधि उन्हें दे देंगे, ठीक है।
किसानों ने आप कितना बचाया।
तो आपकी रेवड़ी जो है वो जनहित लोक कल्याणकारी योजनाएं बन जाती है।